अभिवादन, कारुत साही, हमारे चैनल में आपका फिर से स्वागत है, जहां हम आटोमोटिव ब्रांडों की आकरशक कहानी की खोज कर रहे हैं, टाटा मोटर्स द्वारा इसके अधिग्रहन से पहले इसके उत्थान से लेकर इसके अशान्त समय तक, इस प्रतिश्थिक ब्र अटोमोटिव स्टोरी को कभी मिस न करें, अब टाटा के आने से पहले जगुआर की उतार चड़ाव पर नजर डालते हैं, एक जगुआर की शानदार शुरुआत, हमारे कहानी 1922 में शुरु होती है जब जगुआर की स्थापना ब्लैक्पून, इंग्लेंड में स्वलो सा के लिए साइब कार बनाने पर ध्यान केंडरित किया, कमपनी ने तेजी से आटो मोबाइल के निर्मान में कदम रखा 1945 में जगुआर कार्स लिमिटिट का नाम बदल कर, ब्रान ने अपने सुरुचिपून दिजाइन, परिश्प्रिक प्रदर्शन और मोटो स्पोर्ट्स में सफलता के लिए पहचान हासिल करना शुरू कर दिया 2. स्वर्ण नियुक, 1950 और 60 के दशक के दोरान, जगुआर ने अपने सुनहरे युक का अनुभब किया XK120, Mark II, और पौरानिक ही टाइप जैसे प्रतिश्थित मॉडलों के लॉंच ने शांदार स्पोर्ट्स कारों के निर्माता के रूप में जगुआर की प्रतिश्था को मजबूत किया इन वाहनों ने दुनिया भर में उत्साही लोगों को अपनी आकर्शक लाइनों, शक्तिशाली इंजनों और शांदार अंद्रूनी हिस्सों से आकर्शित किया 3. आर्थिक उथल कुथल चड़क पर सफलता के बावजूद, 1970 और 80 के दशक ने जगुआर को वित्तिय चुनौतियों का सामना करना पड़ा पर्ति उत्पादन लागत, गुनवत्ता के मुद्दों और वैश्विक मंदी के प्रभाव ने ब्रांट पर असर डाला कंपणी ने विश्वस्नियता और आधुनिक तक्नीक के मामले में प्रतिभवंद्वियों के साथ प्रतिस्पर्धा करने के लिए संधर्ष किया, जिससे विक्री और बजार हिस्तेदारी में गिरावत आई 4. पोड का अधिग्रहन 1989 में, जगुआर की विप्तिय परेशानियों के बीच, ब्रांट को फोड मोटर कंपनी द्वारा अधिग्रहित कर लिया गया था फोड ने जगुआर की विरासक में एक्षमता देखी और इसका उदेश्य ब्रांट को पुनर जीवित करना, महत्वपूर्ण निवेश करना और उद्पादन सुविधाओं का आधुनी की करन करना था फोड की स्वामित्व में, जगुआर ने बहतर गुनवत्ता और प्रोध्योगिकी का प्रदर्शन करते हुए एक्सके और एक्सजेई जैसे नए मॉडल पेश किये फाइव, मिश्रित परिनाम और टाटा का हस्तक्षेव फोड के प्रयासों के बावजूद, जगुआर को चुनोतियों का सामना करना पड़ा चब की कुछ मॉडलों को आलोचनात्मक प्रशन सा मिली, ब्रांड वित्तीय घाटे से जूच रहा था और महत्वपून बजार इस्सेदारी पर कबजा करने के लिए संधर्श कर रहा था 2008 में, वेश्विक वित्तीय संकत के बीच, भारत की ताटा समूर की सहायक कमपनी ताटा मोटर्स ने फोर्ट से जगुआर का अधिग्रहन किया, जिससे प्रतिष्थिट ब्रिटिश माके के लिए एक नया अध्याय शुरू हुआ 6. ताटा का पुनरुद्धार और कायाकल ताटा के नेत्रित्व में, जगुआर ने पुनरुद्धान का अनुभव किया ताटा मोटर्स ने जगुआर की ब्रांट शवी को मजबूत करने, अनुसंधान और विकास में निवेश करने और अपने मॉडर्ल लाइनप का विस्तार करने पर ध्यान केंडित किया फिशेश रूप से, जगुआर ने F-Type पेश किया, जो एक शांदार स्पोर्ट्स कार है जिसने अपने प्रदर्शन और डिजाइन के लिए प्रशन सा बटोरी ताटा की समर्थन से, जगुआर ने इलेक्रिक और हाइब्रिड प्रोध्योगेकियों के विकास सहित नवाचार को अपनाया कमपणी ने उन्नक विनिर्मान तक्नीकों में भी निवेश किया, उच्च गुनवत्ता वाले उत्पादन को सुनिश्चित किया और लक्जरी कार बजार में जगुआर की अपील को बढ़ाया साथ, वर्तमान और भाविश्य की संभावनाएं आज, जगुआर एक प्रतिष्थित लक्जरी कार ब्रांड के रूप में विक्सित हो रहा है, जो दुनिया भर में समझदार ग्राहकों को सेवा प्रदान करता है एफपेस जैसी SUV और आईपेस जैसे इलेक्ट्रिक मॉडल सहित वहनों की एक विस्त्रिक श्रिंखला के साथ, जगुआर का लक्षय बजार के बदलते रुझानों के अनुकुल होना और टिकाओ गतिशीलता को अपनाना है और ये रहा आपके पास टाटा मोटर्स के अधिग्रहन से पहले जगुआर का उत्थान और पतन अपनी शांदार शुरुआत और प्रतिष्टिक डिजाइन से लेकर वित्तिय उत्थल पुथल और फोर्ट के हस्तक शेप तक जगुआर की यात्रा जीत और चुनोतियों से चिनित रही है